हे गाइस ये है Vivo T2x 5G smartphone और आज मैं आपको इसके hidden features बताने वाली हूँ। जैसे कि आप ना इस तरह से बहुत सारे विजिट वगैरह अप्लाई कर सकते हैं, आप तीन एप्लीकेशन एक साथ चला सकते हैं और इस तरह से आप फ्लोटिंग विंडो को चालू कर सकते हैं और इसमें आपको बहुत सारे कॉलिंग फीचर्स भी मिल जाते हैं और इसी के साथ आपको इसमें ना गेम मोड भी मिल जाता है। तो ऐसे ही मैं आपको top thirty plus amazing and hidden features बताने वाली हूँ, तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना। और अभी आप ये जो रिंग लाइट देख रहे हैं इसे मैंने कैसे अप्लाई किया है वो भी मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है रोशनी, आप सभी का tech 4 Roshni में स्वागत है। सो गाइस फर्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। जैसे कि अभी आप यहाँ होम स्क्रीन पर ये विजिट वगैरह देख रहे हैं ना, इन्हें मैंने कैसे लाया है, तो आपको यहाँ स्क्रॉल कर लेना है। Then आपको यहाँ पर ना विजिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर बहुत सारी विजिट वगैरह मिल जाती हैं, तो जो भी विजिट आपको पसंद हो आप यहाँ से अप्लाई कर लेना। जैसे कि मैं आपको एक विजिट अप्लाई करके दिखा देती हूँ। जैसे कि हमने इसे अप्लाई कर लिया है, आपको प्रेस करके कहीं भी होल्ड कर देना है। अब आप ये देख सकते हैं ये विजिट अप्लाई हो गई है और आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आप इमेज वगैरह ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप कोई भी टेक्स्ट वगैरह यहाँ पर टाइप करके सेट कर सकते। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर विजिट वगैरह को अप्लाई करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट फीचर्स, आप इसमें फोटो वगैरह हाइड करना चाहते हैं ना, तो उसके लिए आपको यहाँ सबसे पहले उस फोटो पर आ जाना है। Then आपको यहाँ पर जिस फोटो को हाइड करना है उस पर क्लिक करके यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको हाइड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब वो जो फोटो है ना हाइड हो चुकी है। अब आपको उसे देखना है तो यहाँ सेटिंग पर आना है गैलरी वाली। Then आपको यहाँ नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा हाइड फोटो, तो क्लिक कर देना है। अब जो फोटो आपने वहां पर हाइड करी थी यहाँ पर वो देखने के लिए मिल जाएगी। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स, अगर आप किसी भी ऐप में लॉक वगैरह डालना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आना है। Then आपको यहाँ पर ना प्राइवेसी पर आ जाना है। नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएगा ऐप इंक्रिप्शन, तो क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले पासवर्ड वगैरह सेट कर लेना है। आपको पहले टू टाइम्स पासवर्ड सेट करना पड़ेगा। Then अब आपको उस ऐप को सिलेक्ट कर लेना है जिसमें आप पासवर्ड वगैरह डालना चाहते हैं। जैसे कि हमने यहाँ एल्बम को सिलेक्ट कर लिया है और ये क्रोम को सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको बैक आ जाना है अपनी होम स्क्रीन पर। अब आप उस ऐप को ओपन करेंगे ना तो ऐप पहले पासवर्ड पूछेगा, उसके बाद ही ओपन होगा। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स, आपको वापस से यहीं आ जाना है प्राइवेसी सेटिंग पर। Then आपको यहाँ पर मिल जाएगा ऐप हिडिंग, तो क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ से ऐप को हाइड वगैरह कर सकते हैं, मतलब कि आप किसी ऐप को होम स्क्रीन पर नहीं दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ से उन्हें हाइड कर सकते हैं। पहले आपको यहाँ पर पासवर्ड वगैरह सेट कर लेना है। Then आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। अब आपको उस ऐप को सिलेक्ट कर लेना है जिन्हें आप हाइड करना चाहते हैं, जैसे कि हमने इनको सिलेक्ट कर लिया है। Then आपका ये फीचर्स ऑफ रहेगा तो यहाँ से इसे ऑन कर लेना है। अब आप होम स्क्रीन पर आकर देखेंगे तो वो ऐप आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे जो आपने हाइड करा है। अगर आपको हाइड ऐप देखना है तो आपको स्टेप बाय स्टेप जाना है, जहां से आपने उस ऐप को ऑन करा था वहीं से आप ऑफ कर देंगे तो फिर वो ऐप आपको होम स्क्रीन पर देखने के लिए मिल जाएंगे। और गाइस अभी आप ये जो रिंग लाइट देख रहे हैं ना, इसे मैंने कैसे अप्लाई किया है मैं आगे आपको बताने वाली हूँ।
Vivo के इस फ़ोन में ना आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। मैं सभी फीचर्स आपको बताने की कोशिश करूँगी, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो फिर लाइक करना भी बनता ही है। तो चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स, अगर आप अपने बच्चों को फ़ोन यूज़ करने के लिए देते हैं ना यूट्यूब वगैरह वॉच करने के लिए, तो वो यूट्यूब तो वॉच करते हैं बट अदर एप्लीकेशन वगैरह भी चलाने लगते हैं। मैं आपको एक फीचर्स बता रही हूँ, तो आप अपने बच्चों को फिर फ़ोन वगैरह देंगे ना तो वो अदर सेटिंग वगैरह नहीं छेड़ेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है, देन यहीं प्राइवेसी पर आ जाना है। नीचे आपको मिल जाएगा ऐप पिनिंग, तो क्लिक कर देना है। ये पहले से ऑफ रहेगी, इसे ऑन कर लेना है। अब आपको यूट्यूब को ओपन कर लेना है। देन आपको यहाँ पर ना मेन्यू बटन पर क्लिक करके यहाँ यूट्यूब पर क्लिक कर देना है। यहाँ मिल जाएगा आपको पिन, तो क्लिक कर देना है। अब आपका बच्चा सिर्फ यूट्यूब ही बस ओपन करेगा, ये यहाँ से बैक हो या फिर मेन्यू बटन पर प्रेस करे, पावर बटन पर, कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ वो यूट्यूब ही बस यूज़ कर पाएगा। अब आपको अपनी नॉर्मली स्क्रीन पर आना है, तो इसके लिए आपको back button then menu button दोनों पर लॉन्ग प्रेस करना है और होल्ड करके रखना है। अब आप ये देख सकते हैं हमारा जो यूट्यूब है वो अनपिन हो गया है, मतलब कि अब आप अपनी नॉर्मली स्क्रीन पर आ गए हैं। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, आप इसमें ना स्मॉल विंडो का भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको ना फेसबुक और व्हाट्सएप दोनों एक साथ चलाना है, तो इसके लिए आपको किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, देन यहाँ मेन्यू पर आ जाना है, देन आपको यहाँ उस ऐप के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर मिल जाएगा आपको स्मॉल विंडो, तो क्लिक कर देना है। अब आप ये देख सकते हैं ये छोटी सी स्मॉल विंडो आ गई है। आप यहाँ पर इसे यूज कर सकते हैं, आप इसे छोटा बड़ा भी कर पाएंगे यहाँ से, और आप स्क्रीन पर इसे कहीं पर भी रख सकते हैं, आपको आपकी मर्जी, आपको जहाँ पर भी रखना है आप यहाँ से रख सकते हैं। इसके अलावा आप एक और एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं, यहाँ भी आप दो एप्लीकेशन एक साथ चला सकते हैं। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, अभी आप ये कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये गूगल्स की एड वगैरह आ रही हैं। अगर आप इसे डिसेबल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको होम पर लॉन्ग प्रेस करना है, देन यहाँ होम सेटिंग पर आ जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा गूगल डिस्कवर, ये ऑन है तो इसे ऑफ कर देना है। अब आप यहाँ पर आएंगे ना तो ये जो गूगल्स की एड वगैरह आ रही थी वो नहीं आएंगी। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स, आप ये कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये गूगल का सर्च वगैरह आ रहा है। आपको अगर नोटिफिकेशन निकालना है तो इसके लिए आपको यहाँ होम पर लॉन्ग टैप करना है, देन होम सेटिंग पर आ जाना है। अब आपको यहाँ पर स्वाइप डाउन बार पर क्लिक कर देना है। ये पहले से ग्लोबल सर्च पर रहता है, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन सेंटर पर कर देना है। अब आप कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये नोटिफिकेशन निकल कर आ जाएगा। जो ग्लोबल सर्च अभी आ रहा था ना वो नहीं आएगा। आप इतने नीचे से करेंगे तो भी नोटिफिकेशन पैनल निकल जाता है। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स, अभी आप ये होम स्क्रीन पर देख सकते हैं जो ऐप वगैरह है ना सारे बिखरे हुए पड़े हैं। आप ऐसा एक एक करके लगाएंगे तो ज्यादा टाइम लगता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर ना होम पर लॉन्ग टैप करना है, Then अपने फ़ोन को इस टाइप से उठाएँगे और आप ऐसा सेक करेंगे ना तो ये ऑटोमेटिक ही अपनी जगह पर लग जाते हैं। कुछ इस टाइप से आपको एक एक करके जमाने की ज़रूरत है ही नहीं। तो काफ़ी ज़्यादा कमाल का फीचर्स है ना ये, इसके लिए तो लाइक बनता ही है, तो जल्दी से लाइक कर दीजिए यार। नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है। Then आपको यहाँ पर ना एक फीचर्स मिल जाएगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, तो क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर मिल जाएगा क्विक एक्शन, तो क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ से ना सेट कर सकते हैं कि आप वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो क्या ओपन होना चाहिए। अगर आपको यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं या फिर आप कैमरे को ओपन करना चाहते हैं, जो भी आपको फीचर्स पसंद हो आप यहाँ से रख लेना। Then आप वॉल्यूम डाउन बटन को दो बार प्रेस करेंगे ना तो ऑटोमेटिक ही वो फीचर्स ओपन हो जाएगा जो आप यहाँ पर रखेंगे। अब अगले फीचर्स के लिए आपको बैक आ जाना है। यहाँ पर मिल जाएगा आपको फ्लैश नोटिफिकेशन, तो क्लिक कर देना है। Then आपको यहाँ पर इनकम कॉल को ऑन कर लेना है। अब आपके पास कोई भी इनकमिंग कॉल आती है ना तो रिंग के साथ साथ आपकी जो फ्लैश लाइट है ना वो ऑटोमेटिक ही ब्लिंक करने लगेगी। चलिए अब अगला फीचर्स आपको बैक आ जाना है। यहाँ पर मिल जाएगा आपको वन हैंडेड, तो क्लिक कर देना है। Then आपको यहाँ से इसे ऑन कर लेना है। अब आप कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये फ़ोन वन हैंडेड में हो जाता है कुछ इस टाइप से, तो आप एक ही हाथ से अपने फ़ोन को यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। और आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ से इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं। स्क्रीन पर आप यहाँ पर कहीं भी रखना चाहें तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। मतलब कि आप यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ यूज़ कर कर देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट फीचर्स आपको वापस से यहीं आ जाना है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी वाली सेटिंग पर। आपको यहाँ पर और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि face beauty for video call. आप इंस्टाग्राम वगैरह में वीडियो कॉल करते हैं तो वहाँ फिल्टर वगैरह लगाकर अपने फेस को चिकना विकना कर लेते हैं, बट यही काम आप फेसबुक या फिर व्हाट्सएप में करने जाते हैं ना तो फिर नहीं होता है यार। तो इसके लिए आपको यहाँ पर इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। अब आप जब भी फेसबुक या फिर व्हाट्सएप में वीडियो कॉलिंग में बात करेंगे ना तो आपकी फेस की ब्यूटी और ज़्यादा इनहेंस हो जाती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर ना और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि स्मार्ट मोशन, तो क्लिक कर देना है। यहाँ पर आ जाएंगे आप तो इन तीनों फीचर्स को ऑन कर देना है। अब आपको होम स्क्रीन पर आ जाना है। आप डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक फ़ोन बंद हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक ही फ़ोन चालू हो जाता है। और आपका फ़ोन कहीं रखा हुआ है, बंद है, और आप जैसे ही फ़ोन को हाथ में लेंगे ना तो फ़ोन ऑटोमेटिक ही चालू हो जाता है। चलिए नेक्स्ट फीचर्स आपको यहीं पर आ जाना है। शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी में अभी आप ये जो बटन वगैरह देख रहे हैं ना, अगर आप इन्हें गायब करना चाहते हैं तो आपको यहाँ सिस्टम नेविगेशन पर आ जाना है। Then यहाँ पर आप बटन के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं कि आपको किस टाइप में बटन रखना है, और अगर आपको बटन चाहिए ही नहीं तो आपको यहाँ गेस्चर नेविगेशन पर क्लिक कर देना है। अब आप कुछ इस टाइप से करेंगे तो बैक हो जाएंगे, इस टाइप से करेंगे तो भी बैक हो जाएंगे। आप ऐसा करेंगे तो होम स्क्रीन पर आ जाते हैं और ऐसा लॉन्ग प्रेस करेंगे ना तो रिसेंटली ऐप पर आ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट फीचर्स गाइस, आपको इसमें ना अल्ट्रा गेम मोड भी मिल जाता है, तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है।
Then यहाँ पर मिल जाएंगे अल्ट्रा गेम मोड, तो क्लिक कर देना है। अब आप गेम खेलते हैं ना तब आपको यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर गेम साइड बार को ऑन कर लेना है। अब आप गेम वगैरह खेलेंगे तो यहाँ से एक साइड बार आएगा, उसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो उन्हें कैसे यूज़ करना है मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। तो पहले आपको इसे ऑन कर लेना है, then आपको यहाँ नीचे आना है, यहाँ आपको गेम साउंड पर क्लिक कर देना है, यहाँ आपको आना है, then ये ऑफ रहेगा आपका, इसे ऑन कर लेना है। अब ये ना थर्टी इयर्स ओल्ड पर है तो आपको यहाँ पर सिक्सटी इयर्स ओल्ड कर लेना है। मुझे पता है कि आप लोग थर्टी इयर्स से कम के ही होंगे, बट आप यहाँ पर सिक्सटी इयर्स ओल्ड कर लेना। इससे क्या होगा, जब आप जब भी आप गेम वगैरह खेलेंगे ना तो आपको आवाज़ और ज़्यादा लाउड ही सुनाई देगी, मतलब कि बहुत तेज़ आवाज़ आने वाली है। अब नेक्स्ट आपको बैक आ जाना है और भी बैक आना है। यहाँ पर आपको म्यूट कॉल मिल जाती है तो क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर मिल जाएगा बैकग्राउंड कॉल, तो इसे ऑन कर लेना है। अब जो भी आपके गेम खेलते टाइम कॉल वगैरह आएंगी ना तो वो ऑटोमेटिक ही बैकग्राउंड पर प्ले होने लगेंगी। Then आपको यही मिल जाएगा रिजेक्ट कॉल, तो क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पर क्लिक करके एक पर्टिकुलर कॉल को सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किन की कॉल को रिजेक्ट करना है। आपको यहाँ कस्टमाइज पर आ जाना है और उस नंबर को यहाँ पर डाल देना है जिनकी कॉल आप रिजेक्ट करना चाहते हैं गेम के टाइम में, तो आप यहाँ से कर लेना। अब नेक्स्ट फीचर्स आपको बैक आ जाना है, यहाँ पर मिल जाएगा आप मिसटच प्रीवियंस, तो क्लिक कर देना है। इन दोनों को भी ऑन कर लेना है आपको। अब गेमिंग खेलते समय ना मिसटच वगैरह नहीं होंगे। इसके अलावा आपको यहाँ नीचे मिल जाएगा गेम पिक्चर एंड पिक्चर, तो क्लिक कर देना है। अब आपके पास कोई भी मैसेज वगैरह आती है गेम खेलते समय आप, तो आप अपनी फिंगर्स को कुछ इस टाइप से करेंगे तो यहीं से आप मैसेज वगैरह रीड कर सकते हैं, या फिर कोई भी व्हाट्सएप में फोटो वगैरह सेंड करता है ना तो आप यहाँ से देख सकते हैं। एक फ्लोटिंग विंडो आ जाएगी आपकी साइड में ही। तो गाइस ये रहे गेम से रिलेटेड फीचर्स आप, आपको अल्ट्रा गेम मोड में जो मिल जाते हैं। अब मैंने आपको फीचर्स तो बता दिए हैं, लेकिन इन्हें यूज करने के लिए आपको यहाँ पर ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करके सबसे पहले किसी भी एक गेम को ऐड कर लेना। अभी हमारे पास तो गेम वगैरह है ही नहीं तो हम कैसे ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर अभी ये फेसबुक को ऐड कर लिया है। अब आपको बैक आ जाना है अपनी होम स्क्रीन पर। यहाँ मैं फेसबुक को जैसे ही ओपन करूंगी ना तो ये ऑटोमेटिक ही बूस्ट हो जाता है, मतलब कि आप जो भी गेम को यहाँ पर डाउनलोड करेंगे तो वो ऑटोमेटिक ही बूस्ट हो जाएगा और फिर आप यहीं से उन फीचर्स को यूज कर सकते। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स आपको यहीं सेटिंग पर आना है। Then आपको ना लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर पर आ जाना है। तो ये सारे फीचर्स भी हमने पहले ही कवर कर दिए हैं, बट आपको यहाँ पर एक और कमाल का फीचर्स मिल जाता है लॉक स्क्रीन सेटिंग, तो क्लिक कर देना है। अब आपका फोन लॉक स्क्रीन पर है, कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये कंट्रोल सेंटर आ जाता है। अगर आप चाहते हैं कि लॉक रहे फोन और कंट्रोल सेंटर ना आए तो इसके लिए आपको यहाँ पर आ जाना है सेटिंग पर। Then आपको यहाँ एक फीचर्स मिल जाएगा ओपन कंट्रोल सेंटर, तो ये ऑन है, आपको ऑफ कर देना है। अब आपका फोन लॉक रहेगा, आप कितनी ही यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल निकालने की कोशिश करें बट नोटिफिकेशन पैनल निकलने वाला है ही नहीं। तो सिक्योरिटी पर्पस के लिए काफी ज्यादा यूजफुल रहेगा, तो इसे आप ऑफ कर कर ही रखिएगा। अब नेक्स्ट फीचर्स आपको यहीं पर आ जाना लॉक स्क्रीन सेटिंग पर। Then यहाँ नीचे मिल जाएगा add text on lock screen, तो क्लिक कर देना है।
अब आप यहाँ पर कुछ भी टाइप कर देना। मेरे हिसाब से आपको ना कोई भी नंबर वगैरह टाइप कर देना है, जैसे हम यहाँ पर अभी कुछ भी टाइप कर देते हैं, देन ओके पर क्लिक कर देना है। अब आपका फ़ोन ऐसा लॉक रहेगा तो आपने जो भी वहाँ पर टाइप किया होगा ना, आपको यहाँ लॉक स्क्रीन पर देखने के लिए मिलेगा, या फिर आप अपने नाम भी टाइप कर सकते हैं ताकि पता चले कि ये किसका फ़ोन है। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, अभी आप ये जो लाइट देख रहे हैं ना, इसे मैंने कैसे अप्लाई किया है, तो इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। सिंपली आपको गूगल क्रोम पर जाकर एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है रिंग रिंग ऐप। आपको एप्लीकेशन कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिलेगी। पहले आपको डाउनलोड कर लेना है, देन उसकी परमिशन वगैरह दे देना है। इसके बाद आप ना इस पेज पर पहुंच जाते हैं। यहाँ से ऑफ रहेगी तो इसे ऑन कर लेना है, फिर आपकी नॉच में भी लाइट अप्लाई हो जाएगी। और ये रिसाइजर होता है, आप यहाँ से लाइट के साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं अपने कैमरे के हिसाब से। देन यहाँ से ना आप लाइट को सही से फिट कर सकते हैं अपने कैमरे में। और अगर आप इसकी कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो आपको कलर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन ये पहले से ना आपको सेगमेंट कलर पर रहेगा तो आपको सिंगल कलर पर कर लेना है। यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे, प्रीसेट पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपको कलर पसंद हो आप यहाँ से उसे रख लेना, जैसे कि हमने येलो को रख लिया है। देन ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी आपको ना येलो ही सिलेक्ट कर लेना है। अब आप ये देख सकते हैं हमारी येलो कलर की लाइट अप्लाई हो गई है। नेक्स्ट फीचर्स, अभी आप कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो यहाँ आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा है कि आपने कितना नेट यूज किया है या फिर कितना नेट बचा है। तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है। देन यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है so data information, then click कर देना है। अब आपका ये पहले से ऑफ रहेगी तो इसे ऑन कर लेना है। फिर आपको यहाँ स्टेटस बार पर ही देखने के लिए मिल जाएगा कि कितना नेट आपने यूज किया है और कितना नेट बचा है। आपको यही स्टेटस बार पर देखने के लिए मिल जाएगा।
सो गाइस ये रहे इस फ़ोन के अमेजिंग एंड hidden features. कौन सा फीचर्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.